पिता राम उतार सिंग जो पिछले दस दिनों से सिर्फ इस बात के लिए आला अधिकारी और कारियालेओं के चक्कर लगा रहे हैं कि उनके बेटे के मरने की अपायार दर्च हो जाएं इन्होंने ठाने से लेके एडी जी तक का चक्कर लगाया क्या हुआ यहीं बताई पताइए ना मोतार जी क्या हुआ क्या मामला क्यों परिसानि है यहां से लोग करते हैं कि यहां होगा हूँ, यहां करते हैं कि यहां हमें गोड़ रहा हूँ, कहीं हमारी फ्यारा के लिए ग्रदोगा ओने एक आध्निट Krista Looq यहां लास मिलती है वही उसी ठाने में इसका फ्रयार होगा, हमारे हमें नहीं रपाएगा. जब मैंने यहां पर आया, तो यहां भी उसकिन नहीं हुई, जब मैंने अलादेगारी पुलिस महाली दे सकता है, वहां भी तो हम नियाए के लिए गोहार किया, कहें दियाए के लेकिन अब इन्हों कहा रहा हैं कि वहां के आने के बावजूद भी मैं भूम रहा हूं, तहां भी अफ़यार नहीं हुए उनके लिखने के बावजूद भी आप भी आप जो एक आदमी के मरने के बाद रस्म रिवाज प्रिया कर्म होता है, वह लोग करने के परसान है, आप परिवार के आदे लोग क्यों इस बात के लिए दौड़ रहा है कि यह फ़यार हो जाए, क्या का बड़ा भाई एक किता का बड़ा पूच्छ अगर मर जाता है, तो अब अहीं अन्दाजा लगा सकते हैं कि उन लोगे के उपर जाती होता है, और हम लोग चीज समय है, क्रिया क्रम का काम करना चीए हम लोगों को, तो हम लोग जो है कि ठाने का प्रसाशन का एड़ी अब क्या हो सकता है, यह मामला तब का है, जब चंदवली जिले में एक मंत्री आके कानून व्यवस्था की और पूरे सरकारी योजनाहों की समिक्षा चल रही है, वहीं एक आदमी दस दिन से सिर्फ या भाई यार लिखाने के लिए परिशान है,